नमस्ते दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपसे चर्चा करने जा रहे हैं पुरुषों के जननांगों संबंधित एक प्रॉब्लम के बारे में जिसको testicular lump बोलते हैं। testicular lump क्या है, किन किन वजह से ये डेवलप होता है और इसके लक्षण अलग अलग तरीके की कंडीशंस में क्या नज़र आते हैं, इनका क्या क्या ट्रीटमेंट हो सकता है, किस तरीके की पॉसिबिलिटी इसके अंदर अंदर बनती है, तो ये तमाम जो प्रॉब्लम्स होती हैं दोस्तों, इससे रिलेटेड आज इस वीडियो में आपसे डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखना नहीं भूलें। तो दोस्तों, मैं Dr.Ramdeo Lamoria, एक homeopathy consultant, फिर से हमारे चैनल Paras Homeopathy जोधपुर में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, चैनल के इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से हमारी कोशिश रहती है कि आपकी जो भी हेल्थ प्रॉब्लम्स होती है उनका जेन्युइन और प्रैक्टिकल सोल्यूशन आप तक पहुंचाया जाए। इसी क्रम के अंदर आज हम बात करेंगे testicular lump या टेस्टिस के अंदर गांठ जैसा लगना। अब दोस्तों, टेस्टिकुलर जो लंप होता है या किसी भी टेस्टिस के अंदर, जननांगों के अंदर जो आपका खास मेल ऑर्गन्स, जेनिटल ऑर्गन्स होता है, स्क्रोटम के अंदर स्थित होता है टेस्टिकल्स या जिसको वृषण भी बोलते हैं, इसके अंदर अगर उनकी साइज बढ़ने लग जाती है, उनमें कोई गांठनुमा स्ट्रक्चर या कोई ऐसा लंप जैसा महसूस होने लग जाता है, तो उसके पीछे ज़रूरत होती है कि इसका क्या कारण हो सकता है। इसको अपन डायग्नोसिस करने की आवश्यकता रहती है कि किन कारण की वजह से साइज बढ़ रही है या अब डिस्कम्फर्ट लग रहा है या कुछ सिम्टम्स नज़र आने लग जाते हैं तो क्यों हो रहे हैं, तो इनको सही समय पर दिखाना अति आवश्यक होता है। ये जो लंप होते हैं या गांठें होती है दोस्तों, ज़्यादातर जो होती है नॉन कैंसर्स होती है, यानी कि मैलिग्नेंट नहीं होती, किसी तरीके के कैंसर की आशंका इनके अंदर बहुत ही कम होती है। और ये जो चीज़ है, एक आपके टेस्टिस में प्रॉब्लम हो सकती है, दूसरे में भी हो सकती है, दोनों में एक साथ भी हो सकती है और ये किसी भी एज ग्रुप के अंदर देखने को मिल सकती है। तो अब बात करते हैं कि ये टेस्टिकुलर ग्रोथ जो होती है या टेस्टिकुलर जो लंप गांठ जो आपको नजर आती है टेस्टिस के अंदर, वृषण के अंदर, वो किन किन कारणों की वजह से होती है। सबसे पहला कारण है दोस्तों varicocele. Varicocele से रिलेटेड ट्रीटमेंट से रिलेटेड हमारा वीडियो आ चुका है, उसको चैनल Paras Homeopathy में जाके देख सकते हैं। Varicocele का मतलब है दोस्तों टेस्टिस की जो वापस जो वीनस ब्लड फ्लो होता है उसके लिए जो वेन्स होती है, नलियाँ होती है, उनके अंदर किसी भी कारण से फुलाव लेके वो फैलने लग जाती है और वो टेस्टिस के ऊपर प्रेशर डेवलप करने लग जाती है। उस टेस्टिस पे प्रेशर आने की वजह से वहाँ पर जो सीमन का जो सॉरी स्पर्म का जो प्रोडक्शन होता है वो अफेक्ट होने लग जाता है और आपकी अलग अलग तरीके की प्रॉब्लम उनके अंदर देखने को मिलने लग जाती है। तो उस varicocele को सेकेंड ग्रेड तक homeopathic medicine से आसानी से ठीक किया जा सकता है। इससे ट्रीटमेंट से रिलेटेड भी आप मेडिसिन का वीडियो में जाके देख सकते हैं। अब सेकेंड जो चीज़ आती है वो दोस्तों hydrocele. Hydrocele के अंदर भी आपके टेस्टिस की साइज बढ़ने लग जाती है। टेस्टिस आपको अबनॉर्मल साइज के अंदर दिखने लग जाता है, छोटी से लेके बड़ी साइज तक ये एनलार्ज होने लग जाते हैं टेस्टिस। उसमें खास तौर से फ्लूइड का कलेक्शन होने लग जाता है टेस्टिस के अंदर, तो टेस्टिस की वजह से वो पेन भी होने लग जाता है, हैंगिंग लाइक होने लग जाता है, एक अबनॉर्मल सेंसेशन आपके अंदर देखने को मिलने लग जाता है। तो ये अबनॉर्मल सेंसेशन की वजह से डायग्नोसिस करने पर आपका hydrocele आता है। तो hydrocele का ट्रीटमेंट homeopathic medicine से आसानी से होता है। और ये hydrocele जो डेवलप होने के कई कारण होते हैं, कई कारण के अंदर पैरासिटिक इन्फेस्टेशन भी खास तौर से कारण होता है, कुछ लोकल कॉज भी होते हैं जिसकी वजह से आपको hydrocele डेवलप होने लग जाता है।
लेकिन इस कंडीशन का आसानी से होम्योपैथी से ट्रीट किया जा सकता है। थर्ड जो चीज़ आती है वो दोस्तों वो है आपका epididymal cyst. Epididymal cyst से रिलेटेड भी वीडियो हमारा आ चुका है। epididymal cyst होती है टेस्टिस के पास में एक कोइल नुमा स्ट्रक्चर होती है जो पीछे की तरफ टेस्टिस से जुड़ी रहती है। उसके अंदर जो सीमन जो सॉरी स्पर्म जो प्रोडक्शन होता है वो उसमें कलेक्ट रहते हैं और जब जरूरत पड़ती है वो वापस बाहर को ट्रांसपोर्ट करता है। तो एपिडिडमिस के अंदर एक हल्की सी फ्लूइड नुमा कलेक्शन स्ट्रक्चर बन जाती है, एक बुलबुला सा बन जाता है जो उसके अंदर फ्लूइड का कलेक्शन होता है, उसको बोलते हैं epididymal cyst. Epididymal cyst को भी दोस्तों homeopathic medicine से ठीक किया जा सकता है। इससे रिलेटेड वीडियो भी आप देख सकते हैं। इसके बाद में दोस्तों बात करते हैं कि किसी भी इन्फेक्शन की वजह से, चाहे वायरल हो चाहे बैक्टीरियल हो, आपके टेस्टिस की साइज़ बढ़ने लग जाती है, टेस्टिस बड़ी साइज़ में दिखने लग जाता है, एनलार्ज साइज़ के अंदर ऐसा लगता है कोई गांठ बन गई हो या कोई बहुत बड़ा हो गया हो, तो भी इन्फेक्शन को दोस्तों एक सिस्टमेटिक तरीके से आप डॉक्टर को दिखा के ट्रीटमेंट ले सकते हैं। तो आसानी से ये चीज़ इन्फेक्शन सही समय पर ट्रीट हो जाती है तो आपके आगे कॉम्प्लिकेशन पैदा नहीं करती। अदरवाइज आपको काफ़ी तरीके की प्रॉब्लम जैसे एजोस्पर्मिया है, ओलिगोस्पर्मिया है, इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम्स है या इम्पोटेंसी की प्रॉब्लम्स है, हार्मोन्स को डिस्टर्ब कर सकती है, टेस्टोस्टेरोन को प्रोडक्शन को, तो इन चीज़ों का जो है सही समय पर आप इलाज ज़रूर करवाएं। इसके बाद आता है दोस्तों एक कंडीशन होती है inguinal hernia. Inguinal hernia के अंदर एब्डोमिनल जो पार्ट्स होते हैं वो प्रोट्रूड करके नीचे की तरफ स्क्रोटम में लटकने लग जाते हैं और वो एक फील करने पे, ऊपर से हाथ लगाने पे गांठ जैसी स्ट्रक्चर नजर आने लग जाती है। काफ़ी जो inguinal hernia के केस होते हैं वो यही कंप्लेन करते हैं कि सर हमारे टेस्टिस के स्क्रोटम के अंदर एक गांठ नजर आ रही है। उस गांठ का डायग्नोसिस इसको आपका खुद फील करके भी कर सकते हैं या अल्ट्रासाउंड करवा के उसको सही तरीके से डायग्नोस करवा सकते हैं कि आपको ये inguinal hernia है। Inguinal hernia का भी प्रॉपर सही समय पर अगर इलाज करवाया जाए तो homeopathy medicine काफ़ी कारगर है इसके अंदर। अब उसके बाद में कारण पे चर्चा करते हैं testicular lump के, वो है दोस्तों testicular torsion. Testicular torsion का मतलब है टेस्टिस के अंदर ट्विस्ट आना, यानी कि अपनी लोकेशन से वो ट्विस्ट होके उसके अंदर बहुत तेज दर्द होने लग जाता है। ये जो कंडीशन होती है दोस्तों मेडिकल इमरजेंसी की कंडीशन होती है। इसके अंदर काफ़ी तरीके का आपका जो टेस्टिस है वो डैमेज हो सकता है या आपकी टेस्टिस की डेथ हो सकती है या उसके अंदर पूरा डैमेज हो सकता है। इसलिए आपको तुरंत भी अगर ऐसी कंडीशन बनती है, बहुत सीवियर कंडीशन, सीवियर पेन होता है टेस्टिस के अंदर, स्वेलिंग आने लग जाती है, तेज़ बुखार आ सकता है, नोजिया, वोमिटिंग, ऐसी जो सिचुएशन से डेवलप होती है तो आपको तुरंत डॉक्टर से सलाह लेके इसका ट्रीटमेंट करवाना चाहिए। इसमें कभी भी लापरवाही नहीं करें। उसके बाद दोस्तों बात करते हैं कि जो प्रॉब्लम्स इसकी वजह से कंडीशन डेवलप होती है वो है आपकी testicular cancer. Testicular cancer बहुत रेयर कंडीशंस होती है। कुछ जो मैलिग्नेंट कंडीशंस होती है उसके अंदर बहुत ज़्यादा तेज़ दर्द और आपके टेस्टिस के अंदर बहुत फास्ट जो फ्लूइड का कलेक्शन देखने को मिलता है। कुछ जो सिम्टम्स होते हैं बहुत सीवियर पेन के साथ में बहुत जल्दी ही एग्रावेट होते हैं या बहुत जल्दी जल्दी उस चीज़ों का ग्रोथ होती है, तो आप सोच सकते हैं कि कहीं ना कहीं आपके टेस्टिकुलर ट्यूमर या जो कैंसर ट्यूमर तो नहीं है। उसके लिए भी अच्छी तरीके से डॉक्टर से मिलकर आप इन चीज़ को डायग्नोस करवा सकते हैं।
अब दोस्तों बात करते हैं कि ये जो कंडीशंस होते हैं अलग-अलग तरीके से डायग्नोस होती हैं। तो इसमें खास तौर से जो है आपकी ब्लड की एग्जामिनेशन की जाती है, आपका टेस्टिकुलर जो होता है अल्ट्रासाउंड करते हैं, सीटी स्कैन, एक्सरे के रिपोर्ट्स के थ्रू या सीमन एग्जामिनेशन के थ्रू इस चीज़ों का आपको पता अर्ली स्टेज में पता कर सकते हैं और सही तरीके से डायग्नोसिस होने पे सही समय पर इसका ट्रीटमेंट इन चीज़ों का पॉसिबल है। अब दोस्तों बात करते हैं कि इनके ट्रीटमेंट से रिलेटेड में हर इसको कारण के साथ में आपको बताया है कि इन चीज़ों का होम्योपैथी के अंदर एक बहुत ही बेहतर सिस्टमेटिक ट्रीटमेंट होता है जिसको सही समय पर डायग्नोसिस होते हैं। लेकिन होम्योपैथी की, की कुछ कंडीशंस में लिमिटेशंस होती है। अगर आपका प्रॉपर तरीके से डायग्नोस केस है, चाहे varicocele का हो, hydrocele का हो, epididymal cyst का हो या किसी तरीके का कोई इन्फेक्शन हो, यूरेथ्राइटिस हो, ये जो प्रॉब्लम्स होती है या inguinal hernia हो, इन चीज़ों का एक लिमिटेशन तक ही ट्रीटमेंट होम्योपैथी के अंदर पॉसिबल होता है। तो इन लिमिटेशन का तभी पता चल पाता है अगर आपका प्रॉपर तरीके से डायग्नोस केस है। अगर होम्योपैथी डॉक्टर के पास जाते हैं, वो उनको सही तरीके से देख के कि ये homeopathy medicine से पॉसिबल है कि नहीं आपको बता सकते हैं और आप इस चीज़ का ट्रीटमेंट इन चीज़ को सही तरीके से फॉलोअप में ले सकते हैं। तो दोस्तों ये टेस्टिकुलर जो लंप होता है इसे घबराने की आवश्यकता नहीं होती, इसके लिए प्रॉपर डायग्नोसिस की आवश्यकता होती है। इसका सही तरीके से डायग्नोस होने पे प्रॉपर ट्रीटमेंट होम्योपैथी के अंदर पॉसिबिलिटी इसकी बनती है। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ जियो जिंदगी के रंग होम्योपैथी के संग। धन्यवाद दोस्तों।